हेलो फ्रेंट्स तो इस वीडियो में बनाना सिखेंगे फैब्रिक वाइटनर जिस तरीके का मार्केट में मिलता है यह फैब्रिक वाइटनर आपके सभी सफेद कपड़ों में से दाग या दब्बे अटाने का काम करता है लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप इने यू हमें इन चीजों की जुरूत होगी जिसमें की सबसे पहले आता है हमारा मीजर इंग्रेडियन्ट जो है सोडियम हाइपोक्लोराइट 12% कंसेंट्रेशन वाला अराउंड 125 ml तक हमें इसकी जुरूत होगी और दूसरी चीज है डीम या आरो वाटर इसे हम प्यॉर वाटर भी कहते हैं अराउंड 375 ml तक हमें इसकी जुरूत होगी तो देट मींज हमें 25% सोडियम हाइपोक्लोराइट की जुरूत होगी और 75% वाटर की जुरूत होगी और एक खाली वीकर और एक स्टिरिंग रॉड तो चलिए इसे बनाते हैं तो सबसे पहले हम एड करेंगे सोडियम हाइपोक्लोराइट 12% कंसेंट्रेशन वाला अराउंड 125 ml तक हम एक खाली वीकर में डाल देंगे और दूसरी चीज जो हम इसके अंदर एड करेंगे वो है डी एम या आरो वाटर अराउंड 375 ml तक हम इसे हमारे वीकर में डाल देंगे तो हमने बेसिकली किया है डाल यूशन सोडियम हाइपोक्लोराइट का और अब हम हमारी स्टिरिंग रॉट की मदद से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम देखेंगे हमारा फैबरिक वाइटनर तयार हो गया है 500 ml क्वांटिटी में और आप चाहें तो इसके अंदर खुश्बू भी आड कर सकते हैं वैसे तो फैबरिक वाइटनर बनाने के बहुत से तरीके हैं लेकिन ये सबसे इजी तरीका है सिर्फ sodium hypochloride solution को dilute करके आप बहुत easily इसे बना सकते हैं तो चलिए अब हम इसकी packaging करते हैं और packaging होने के बाद आप देख सकते हैं हमारा product तयार हो गया है यूज करने के लिए भी और market में sell होने के लिए भी और इसे यूज करने का तरीका है जस्ट एक कप fabric वाइटनर आप अपनी आधी बाल्टी पानी में डाल दीजिए और अपने सफेद कपड़ों को उसमें भीगो कर रग दीजिए पांच मिनिट के लिए और उसके बाद अपने सफेद कपड़ों को निकाल कर उन्हें धो लीजिए washing powder की मदद से और आप देख अपने कितना आसान है fabric वाइटनर बनाना और इसे हमने बहुत ही कम कीमत में बनाया है तो आप इसका business करके बहुत अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो friends मैं आशा करता हूँ आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज से लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को ताकि इसी तरीके के लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें थैंक्स पर वाचिंग और स्टे कनेक्टेड